हेलो फेरंट्स वागत आपका गीताज काना में आज हम काना जी के लिए एक डैस बना रहे हैं जो बिल्कुल नहीं तरीके से डैस बना रहे हैं काना जी की तेकि गर्वी पढ़ाने के लिए बहुत ही सुन्दर सीवाने डैस बनेंगी देखिए हमारी कटिंग जो पड़ी होती देखिए जितना हमने कपड़ा लिया है उतना ही असर निकाल लेंगे कि यह हमारी 6 इंची का है तो हमारा 3 इंची का गेरा हो गया पर हमारा 2-7-2 इंच का गेरा बनकर त्यार हो जाएगा आप इसे छोटा या बढ़ा अपने हिसाब से भी कर सकते हैं को कoftके सिद्य साथ नीचे करके और चार तरफ इसके सलाई लगा देते हैं कुरे सर्कल पर किनारे किनारे पर लगा देंगे कि इसके चार फोल्ड कर लेंगे दोनों तरफ से आदा से पोना इंच लेंगे दोनों तरफ से और इसकी कटिंग कर देंगे देखिए इतना रखें कि हमारे काना जी के सर में आराम से गुश सके इसको इस तरह से सीधा भी कर लेंगे इसी से इसको इस तरह से हमारा सीधा हो गया है, अच्छे से खोल लेंगे, देखिए इस सर्कल में हम पाइपिन लगा देंगे इस एक तरह से, एक से जड़ेंची पटी लेंगे और इसमें सिल देते हैं, पाइपिन की मोटी पटी अपने हिसाब से कर सकते हैं, पिछे से एक बर मोरं देंगे, दुबारा से मोरं के इसको इस तरह से, पिछे इस तरह से रखेंगे और इसको पीछे की सारे टर्न करके इस तरह से होल्ड कर लेंगे, इसलाई हम आगे की तरफ से लगा देंगे इसमें, यहां पर इसके किनारे किनारे पर हम यह हमारी लैस है कि हम इस लैस का प्रियोक कर लेते हैं इसके साथ साथ ही लगाएंगे चोटी सी हम यहां पर प्लेट टालेंगे तो हमारा सरकल में सही से घुमेंगा यह प्लेट टालने के बाद उसको थोड़ा सा मिस्कोतरों तरह से दबा देंगे तो हमारी सलाई आसानी से लग जाएगी फोलड कर देंगे अंगर की सारलेस को सलाई लगा देंगे किनारे पर भी लगाएंगे जहांसे हमने उसे फोल्ड किया है एक सलाई हम इधर भी किनारे किनारे पर लाइस पर लगा देंगे देखिए हमने यहाँ पर लाइस लगाई है इतनी ही लाइस हम यहाँ पर भी लाइस लगा देते हैं बहुत ही सुन्दर सा हमारा गेरा लगेगा कि ये लैस के दूसरे सड़वियां से लाई लगाएंगे देखिए ये हमारा चोटा सा गहरा तयार हो गया है देखिए करीब 6 इंच लंबी और 3 इंच चोड़ी एक पटी ले लेंगे मैंने कटिंग मसी सीधी करके निकाली हुई है इसको इस तरह से टर्ण करेंगे दोनों तरप से इधर से टर्ण किया इधर से भी टर्ण किया और इस अगर आपकी पतली लैस है तो आप दोनों किनारे पर लगाएंगे पट्टी नजरी नहीं आएगी मेरी अगर मैं दोनों तरफ लगाऊंगी तो इसलिए मैं सेंटर में लगा रही हो है फिर दोनों तरफ लगा देंगे लैस के उपर लैस कट कर देंगे देखिए 10 से 12 इंच की लंबी पटी ले लेंगे देखिए सीधी पटी रखेंगे सेंटर में रखेंगे नीचे की पटी भी सीधी रखेंगे और हमने उपर की पटी भी सीधी रखेंगे और उसमें एक स्लाई लगा देंगे यहां पर सीधा करेंगे पट को यही हमारी पटी तयार हो गई एक गेर हें इस त manners रखेंगे यहाँ पर की साथ से इस स्लाई लगा देंगे स्लाईड डबल लगाएंगे इस्फीत तरह से माई những dust बनकर complete हो गई है अब माई डर्यस बनकर complete हो गई है अब हम एक है ॅ कर बना लेब decision कि फ्रिल बनाने के लिए, कि मैंने 1.5 इंच चोड़ी लिए, 10 इंच की मेरी पटी है, मैं ये ले लेती हूँ, 15 से 20 इंच की पटी ले लेंगे, मैं ये पटीयां जोइंट कर लेती हूँ, एक पटी लेंगे, अपने कनियाजी के सर के माप के अनुसार पटी लेंगे, 5 इंच लं करेंगे ज्विएंट के बाद में इसको एक ठंट करेंगे दुबार टन करके इसमें स्पाइ लगाय करेंगो हमारी एक इंच की पट्टि बचेगी त्यार कर लेंगे कि नीचे फ्रिल वाली पटी रखेंगे उपर से अपनी कैप वाली पटी रखेंगे इसको सिल देंगे इस तरह से सीधा कर लेंगे यहां पर हम अपनी लैस लगा देंगे फ्रिल की पटी के उपर नहीं लगा रहे हैं उपर वाली पटी के उपर लगा रहे हैं हम लैस तेकले इसके दूसरी साड भी सिलाई लगाएंगे अंदर रखेंगे और सीधी साड इस तरह से इसको टर्ण करेंगे और एक सिलाई लगा देंगे देखे एक सिलाई हम यहाँ से फ्रिल तक लगाएंगे स्लाइड अब लगा लेंगे देखिए जो यह हमारी ओपल साइड एधर की खुली हुई इसको सुनी से सिल लेंगे इस तरह से कच्छा करेंगे इस दागे को दोनों तरों से पकड़के इस तरह से काट लगाएंगे इसको सुनी से भी अच्छे से पक्का कर लेंगे दुमारा से इसको अच्छे से पक्का कर लेंगे सीधा कर लेंगे देखिए हमारी केब बनकर तयार हो गई है कनिया जी की आप इस तरह से केब बना सकते हैं देखिए इसी तरह से हमारी सुन्दर सी केब बनकर तयार हो गई है अध्याव कई देखी इस तरह से हम पैना सकते हैं पैनानी कि हमें ज़रूत नी इस डेस के साहते में काना जी को बहुत ही सुन्दर सी हमारी डास लगेगी इस सरकल में छोटा बढ़ आपने इसाब से भी कर सकते हैं देखिए इडास हम काना जी को इस तरह से बहुत ही आसानी से इडास पहना सकते हैं काना जी को सरकल ने अपने हिसाब से छोटा और बड़ा कर सकते हैं अगर आपको इडास पसंद आती है तो प्लीज जनल को लाइक कीजिए सबस्काइब कीजिए और शेर कीजिए रादे झाल